Hello everyone, Jeevan tutorials आपका एक बार फिर से स्वागत करता है। आज जो हम रिएक्शन पढ़ने वाले हैं वो है Decarboxylation. ये रिएक्शन आप BSc फ़र्स्ट ईयर में alkanes में या फिर आप प्लस वन alkanes में organic chemistry में alkanes में पढ़ते हैं। अगर मैं इस रिएक्शन की बात करता हूं तो Decarboxylation मतलब क्या होता है? डी मतलब रिमूवल, डी मतलब removal, removal of what? Removal of carboxylate group. मतलब अब मैंने COOH group को रिमूव करना है। तो ये एक ऐसा मेथड है जिससे हम क्या बनाते हैं? alkanes बनाते हैं। क्या बनाते हैं? alkanes बनाते हैं। सिंपली बाय यूजिंग, क्या यूज करते हैं यहाँ पे? Sodium salt of carboxylic acid, sodium salt of carboxylic acid. तो जो sodium salt of carboxylic acid है वो किसके प्रेजेंस में? soda lime के प्रेजेंस में हमारे पास जो प्रोडक्ट बनाता है क्या बनाता है? एल्केन बनाता है। और soda lime क्या होता है? soda lime होता है आपके पास sodium hydroxide and calcium oxide का मिक्सचर, जिसमें इसका जो रेशियो होता है इन दोनों का वो होता है थ्री टू वन रेशियोज। जो कैल्शियम ऑक्साइड है इसको इसलिए लिया जाता है ताकि ये क्या कर सके, सोडियम हाइड्रोक्साइड को ड्राई रख सके। क्या रख सके? सोडियम हाइड्रोक्साइड को ड्राई रख सके, क्योंकि आपके पास आपको पता है जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है वो हाइग्रोस्कोपिक इन नेचर होता है। हाइग्रोस्कोपिक का मतलब होता है जो मॉइस्चर एब्जॉर्ब करता है। तो चलिए इसकी रिएक्शन लिखते हैं अब। तो रिएक्शन लिखने के लिए मैं क्या लिखता हूँ, ये लिख लिया मैंने sodium salt of carboxylic acid. क्या लिख दिया मैंने? Sodium salt of carboxylic acid plus क्या लिख लिया मैंने? सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या लिख दिया मैंने? सोडियम हाइड्रोक्साइड। और एरो के ऊपर कैल्शियम ऑक्साइड लिख दिया। क्या लिख दिया? कैल्शियम ऑक्साइड। और इसको हीट करना पड़ता है। अप्रोक्सीमेट टेम्परेचर अगर हमने alkanes बनाने हैं तो 630 केल्विन तक इसको हीट करना पड़ता है। कितना? 630 केल्विन। तो हमारे पास जो प्रोडक्ट बनता है वो क्या बनता है? एल्केन। That is क्या बन गया यहाँ पे? RH प्लस क्या बन गया यहाँ पे? सोडियम कार्बोनेट। क्या बन गया यहाँ पे? सोडियम कार्बोनेट। तो हमने क्या करना है यहाँ पे, इसकी देखनी है इंडिकेशन। क्या देखनी है इसकी? इंडिकेशन। तो इंडिकेशन के लिए मैंने इसको इस तरीके से लिख लिया, देखिए R C O O N A इस तरीके से लिखा है, प्लस क्या लिख दिया? सोडियम हाइड्रोक्साइड कुछ इस तरीके से लिख दिया। अब देखिए यहां से क्या निकल गया आपके पास, यहां से निकला आपके पास क्या? आर एच, और यहां से क्या निकल गया आपके पास, देखिए N A two C O three. क्या निकल गया? N A two C O three. तो ये बड़ी सिंपल सी रिएक्शन है, इजी टू रिमेम्बर है और मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए इसके लिए। आप इसका एग्जाम्पल देख सकते हैं, जैसे कि मैंने क्या ले लिया यहाँ पे C H three C O O N A, यहाँ पे क्या ले लिया C H three C O O N A plus क्या ले लिया साथ में सोडियम हाइड्रोक्साइड। किसके प्रेजेंस में लूंगा? कैल्शियम ऑक्साइड के प्रेजेंस में, और इसको हीट करूंगा तो आपके पास क्या बन जाएगा यहाँ पे C H four that is methane, also called as marsh gas, जिसको हम और क्या बोलते हैं मार्श गैस, प्लस क्या बन जाता है सोडियम कार्बोनेट। यहाँ पे क्या बन जाता है साथ में सोडियम कार्बोनेट। तो ये इतनी सी रिएक्शन है। हालांकि अगर हम Decarboxylation की बात करें तो Decarboxylation मतलब क्या है? Carboxylic acid जो है उस ग्रुप को आपको निकालना है, COOH ग्रुप को निकालना है। तो आपको पता है ये आप कोल्बेज रिएक्शन में भी पढ़ते हैं। देयर आर मैनी रिएक्शंस जिसमें आप क्या करते हैं, Decarboxylation रिएक्शन करते हैं। तो thank you for watching. Hope so आपको ये पसंद आया हो, ये समझ आपको आया हो। अगर आपको ये समझ नहीं आया हो तो आप प्लीज कमेंट करें। आ, हम कोशिश करेंगे इसको और अच्छे तरीके से और थोड़ा अलग तरीके से बनाने की। Thank you for watching. Like share comment जरूर करें।